नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। हिंदी की कक्षा में आप, मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम पाठ पाँच संज्ञा पढ़ेंगे। तो बच्चों, पाठ पाँच संज्ञा, इस चित्र में बेटा आपको क्या क्या चीज़ें दिखाई दे रही हैं, ध्यान से देखिए। करण और सुनीता अपने माता पिता के साथ हरिद्वार से दिल्ली घूमने आए। दिल्ली में वे सबसे पहले अक्षरधाम मंदिर गए। मंदिर की सुंदरता और भव्यता को देखकर वे खुशी से झूम उठे। उनका मन प्रसन्नता से भर उठा। इसके बाद वे इंडिया गेट और लाल किला घूमने गए। दिल्ली के चिड़ियाघर में उन्होंने सफ़ेद चीता और अमेरिका से आए चिंपैंजी को देखा। सुनीता को चिड़ियाघर में ऑस्ट्रेलियन चिड़िया पसंद आई। दिल्ली के जनपथ और पालिका बाजार से सुनीता और करण ने कैमरा और जीन्स खरीदा। हम तो ये जानते ही हैं कि नाम कई तरह के होते हैं। ऊपर लिखे वाक्यों में रंगीन शब्द नामों को दर्शा रहे हैं। आओ इन नामों को अलग अलग लिखते हैं। देखो बेटा, इसमें व्यक्तियों के नाम कौन से हैं? करण, सुनीता। पशु पक्षियों के नाम कौन से हैं? जैसे सफ़ेद चीता, चिंपैंजी। स्थानों के नाम कौन से हैं? हरिद्वार, दिल्ली, अक्षरधाम मंदिर। वस्तुओं के नाम कैमरा, जीन्स। भावों के नाम सुंदरता, भव्यता आदि। हर वस्तु की पहचान उसके नाम से ही होती है, इसलिए संसार में प्रत्येक वस्तु का नाम होता है और नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं किसी प्राणी, वस्तु, स्थान और भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्द संज्ञा कहलाते हैं। अब हम पढ़ते हैं बेटा संज्ञा के भेदों के बारे में। संज्ञा के तीन भेद होते हैं बेटा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। अब हम इनके बारे में एक एक करके विस्तार से पढ़ेंगे। व्यक्तिवाचक संज्ञा। अमिताभ बच्चन मुंबई में रहते हैं, दादी जी रामायण पढ़ रही हैं, यह ताजमहल है। यहाँ अमिताभ बच्चन एक विशेष व्यक्ति का नाम है, मुंबई विशेष शहर का, रामायण विशेष पुस्तक का और ताजमहल एक विशेष इमारत का नाम है। ऐसे ही विशेष नामों को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, जिसे आप इंग्लिश में प्रॉपर नाउन कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं जिन शब्दों से विशेष व्यक्ति, वस्तु और स्थान के नाम की जानकारी मिले उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं।
अब दूसरे नंबर पे आते हैं बेटा जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा क्या होती है? ध्यान से देखिए, चिड़ियाघर में जानवर घूम रहे हैं, लड़के क्रिकेट खेल रहे हैं, बच्चों ने पौधे लगाए। यहाँ जानवर, लड़के और पौधे किसी विशेष जानवर, विशेष लड़के और विशेष पौधे के बारे में नहीं बता रहे, बल्कि यहाँ जानवर पशु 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 जाति की ओर, लड़के मनुष्य जाति की ओर और पौधे वनस्पतियों की जाति की ओर संकेत कर रहे हैं। ऐसे शब्दों को ही जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं, जो शब्द किसी प्राणी, वस्तु या स्थान की पूरी जाति के बारे में जानकारी देते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। कुछ और उदाहरण देखिए बेटा जातिवाचक संज्ञा के। वस्तु कौन कौन सी है? पुस्तक, फूल, प्राणी, लड़की, औरत और स्थान, राज्य, देश, घर। अब नंबर थ्री आते हैं भाववाचक संज्ञा पे। बच्चे शरारत कर रहे हैं, मोहन की आवाज़ में मिठास है, आज बहुत सर्दी है। यहाँ पर शरारत, मिठास और सर्दी शब्द भाव और गुण की जानकारी दे रहे हैं, जिसको हम छू नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं। फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, जिसको हम छू नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं, ऐसे शब्दों को ही भाववाचक संज्ञा कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं, जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के गुण, दोष, अवस्था और मन के भावों की जानकारी मिले, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। अब हम पढ़ते हैं बेटा भाववाचक संज्ञा शब्दों की रचना कैसे करते हैं। भाववाचक संज्ञा शब्दों का निर्माण मुख्य रूप से जातिवाचक संज्ञा, विशेषण, सर्वनाम और क्रिया शब्दों से होता है। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। जैसे मित्र की आ, मित्र शब्द से भाववाचक संज्ञा कैसे बनेगी? मित्रता। बच्चा से बचपन। और कुछ उदाहरण देखिए बेटा, मीठी मिठास, दोस्त दोस्ती। आशा है आप सभी को यह पाठ अच्छे ढंग से समझ में आया होगा। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।